Hello investors, welcome back to Paisa Grower. I hope कि आप सब फाइनेंशियली फ्री होंगे और एक हेल्दी और वेल्थी लाइफस्टाइल को एंजॉय कर रहे होंगे। लास्ट वीडियो में हमने सूर्योदय योजना के बारे में बात करी थी, हमने उसमें सोलर पैनल को डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसको जाकर विजिट कर सकते हो। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सोलर स्मार्ट मीटर्स के बारे में। जब आपके सोलर पैनल इंस्टॉल होंगे तो उसके बाद में स्मार्ट मीटर्स को भी इंस्टॉल किया जाएगा, इनका भी वर्क बिजनेस इंक्रीज होगा और आपको इसके अंदर भी ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। सो आज की इस वीडियो में हम इन स्टॉक्स की फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और ये वीडियो आपके पोर्टफोलियो को ग्रीन रखने में काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। सो आप भी जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए आज के एनालिसिस को शुरू करते हैं। आज के लिस्ट में फर्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है H P L electric and power limited. ये आपकी लास्ट फोर्टी ईयर से एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर है और ये आपकी meters, modular switches, switch gear, L E D lighting और वायर्स एंड केबल्स में वर्क करती है। ये इंडिया के बाहर बयालीस कंट्रीज में एक्सपोर्ट करती है। ये इंडिया की लार्जेस्ट स्विच मैन्युफैक्चरर है और इसके पास मोर देन पचास परसेंट का मार्केट शेयर है और मीटर मार्केट के अंदर इसके पास बीस परसेंट का मार्केट शेयर है। एल ई डी मार्केट में आपकी फिफ्थ लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है और फिलहाल इसके पास नौ सौ से भी ज्यादा डीलर्स हैं और पैंतालीस हज़ार से भी ज्यादा रिटेलर्स हैं और इनका फोकस है कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक इस नंबर को वन लाख तक लेके जाएंगे। अब चलते हैं इसके फंडामेंटल्स पर। तो इसकी मार्केट कैप है इक्कीस सौ करोड़ की। सो भी आपका एक स्मॉल कैप स्टॉक है। फिलहाल आपका three twenty to three thirty rupees पर ट्रेड होता हुआ मिल जाएगा। फिलहाल अपने ऑल टाइम हाई के काफी ज्यादा पास है। इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है सिक्सटी का। सो आपका एक ओवर वैल्यूड स्टॉक है। फिलहाल इसकी आर ओ ई है थ्री पॉइंट एटी की, जो कि आपकी टू सेवेंटी सिक्स परसेंट से इंक्रीज हुई है। इसके ऊपर सिक्स फोर्टी करोड़ का डेट है और इसका debt to equity ratio zero point seven nine का, जो कि अगेन ओके है। इसका पेट्रोस्की स्कोर है नाइन का, मतलब आपकी एक वेरी हाई फाइनेंशियल्स वाली कंपनी है। प्रोमोटर्स के पास इसमें बहत्तर परसेंट का हाई स्टेक है और प्रीवियस ट्वेल्व मंथ में इसने ऑलमोस्ट इकतीस करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था। डिटेल में देखते हैं तो आप देखो फिलहाल इसका क्वार्टरली रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है और फिलहाल आपका three thirty to three forty crore का एवरेज क्वार्टरली रेवेन्यू जनरेट कर रही है और उसमें इसका सैंतालीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बनाया था। Yearly profit and loss statement पर चलते हैं। अगर हम इसका रेवेन्यू देखें तो लास्ट ईयर से आपका बैक टू बैक इंक्रीज हो रहा है, but on the other hand side इसके एक्सपेंसेस भी इंक्रीज हो रहे हैं। बेसिकली इसकी मटेरियल कॉस्ट, जिसकी वजह से ऑपरेटिंग मार्जिन इसका रिड्यूस हो रहा है। फिलहाल इसने एक सौ सत्तावन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया था और इसका मार्जिन था ट्वेल्व परसेंट का, मतलब कि इसने अपने हर सौ रुपए के रेवेन्यू पर अपने बारह रुपए बनाए हैं। और सेकेंडली काफी ज्यादा इंटरेस्ट पे कर रही है और एट the end इसने थर्टी करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है और इसका ई पी एस भी nearly three point five times increase हो गया। बैलेंस शीट देखते हैं तो ये भी अपने रिजर्व्स को कंटिन्यूअसली इंक्रीज कर रही है। सिक्स थर्टी नाइन करोड़ की इंक्रीजिंग बोरोइंग्स है, एसेट्स को भी इंक्रीज कर रहे हैं। नाइन करोड़ का इसके अंदर आपका केपेक्स चल रहा है। थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री करोड़ के अदर एसेट्स हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रोमोटर्स के पास seventy two point six six percent का वेरी हाई स्टेक है। एफ I I इसके अंदर प्रेजेंट ही नहीं है और डी I इसमें से एग्जिट ले रहे हैं और रिमेनिंग twenty seven point twelve percent का स्टेक आप सभी का है। सो फंडामेंटली तो आपका एक अच्छा स्टॉक है। इसके टेक्निकल्स देखते हैं तो पहले आपके कंसोलिडेशन के अंदर था और इसी रेंज के अंदर मूव कर रहा था, फिर इसने आपको एक ब्रेकआउट शो किया और फिलहाल इसका सपोर्ट रहेगा two sixty to two sixty five का और ये एक ओपन असिस्टेंस वाले स्टॉक है। सो आप अपने अकॉर्डिंग इसके अंदर पॉइंट्स देख सकते हो और आप इन लेवल्स के साथ इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है G M R power and urban infra limited. ये बेसिकली जी ई पी एल की एक सब्सिडरी है और ये आपकी energy, urban infrastructure और ट्रांसपोर्टेशन में वर्क करती है। मगर इस कंपनी के अंदर काफी ज्यादा इश्यूज हैं। इसका प्राइस रेगुलरली इंक्रीज हो रहा है नो डाउट, मगर मेरे फॉर्मूले में इसके फंडामेंटल्स फिट नहीं हो रहे हैं, सो हम इस स्टॉक कहीं ड्रॉप करेंगे। सो थर्ड स्टॉक है हमारे पास जीनियस पावर इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। ये कैलाश ग्रुप का एक पार्ट है। ये मीटर की मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग में वर्क करती है। अभी तक इस कंपनी ने सेवनटीन मिलियन यानी कि आपके सेवन करोड़ से भी ज्यादा मीटर्स इंस्टॉल किए हैं और नॉर्मल मीटर्स में इसके पास सत्ताईस परसेंट का मार्केट शेयर है। बट अगर हम स्मार्ट मीटर्स की बात करें तो उसके अंदर इसके पास नियरली सेवेंटी परसेंट का वेरी हाई मार्केट शेयर है। फिलहाल इसके पास फोर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं और ये एक साल में ऑलमोस्ट वन करोड़ मीटर्स को मैन्युफैक्चर करने की कैपेसिटी रखती है और इसके कस्टमर्स में state electricity board, N D P L और रिलायंस एनर्जी भी शामिल है। फिलहाल इनका टेन टू ट्वेल्व परसेंट का रेवेन्यू एक्सपोर्ट करने से आता है। फिलहाल इनके पास फोर्टीन थाउजेंड करोड़ के ऑर्डर्स पड़े हुए हैं। फंडामेंटल्स पर चलते हैं तो फिलहाल इसकी मार्केट कैप है सेवेंटी एट हंड्रेड करोड़ की, मतलब ये अभी एक मिड वैल्यूएशन वाली कंपनी है। फिलहाल इसके स्टॉक आपको थ्री हंड्रेड रुपीज पर ट्रेड हो रहा है। इसका price to earning ratio ninety five point three का, ये आपकी अच्छी खासी ओवर वैल्यूड कंपनी है। इसकी आर ओ ई केवल थ्री परसेंट की है जो कि कम है। बाकी इसके ऊपर थ्री फोर्टी करोड़ का डेट है और इसका debt to equity ratio zero point two nine का, जो कि फिलहाल जस्टिफाइड है। इसका पेट्रोस्की स्कोर सिक्स का है, मतलब ये आपके गुड फंडामेंटल्स वाली कंपनी है। बाकी प्रोमोटर्स के पास इसमें forty two point seven percent के स्टेक है, मगर इनका sixty one point eight percent के स्टेक प्लेज्ड है, जो कि दूसरा बैड पॉइंट है इस कंपनी के लिए। और प्रीवियस ट्वेल्व मंथ में इसने फोर्टी करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था। इसको भी डिटेल में देखते हैं तो क्वार्टरली इनका भी रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है और फिलहाल टू थर्टी करोड़ का एवरेज क्वार्टरली रेवेन्यू जनरेट कर रही है। लास्ट क्वार्टर में इसने टू फिफ्टी नाइन करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था और उसमें छब्बीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट बनाया था। लॉन्ग रन में देखते हैं तो कोविड के बाद अभी ये भी अपने सेल्स को रिकवर कर रहे हैं। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इसने आठ सौ करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था और उसमें इसका प्रॉफिट आया था उन्यासी करोड़ का। इसका मार्जिन था टेन परसेंट का, मतलब कि इसने अपने हर सौ रुपए के रेवेन्यू पर अपने दस रुपए बनाए हैं। उससे अलग इसके पास चौदह करोड़ के अदर इनकम आई थी, उनतीस करोड़ इंटरेस्ट और उन्नीस करोड़ डेप्रिसिएशन में चले गए और चौंतीस परसेंट का टैक्स पे करने के बाद इसका नेट प्रॉफिट भी पॉजिटिव है। बैलेंस शीट देखते हैं तो फिलहाल इसमें छब्बीस करोड़ की इक्विटी कैपिटल है, रिजर्व्स को इंक्रीज कर रहे हैं। उससे अलग फिलहाल अपनी शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स को भी इंक्रीज कर रहे हैं। एसेट्स देखें तो फिलहाल अपने फिक्स एसेट्स को इंक्रीज कर रही है। फोर करोड़ का इसके अंदर केपेक्स चल रहा है, थ्री थर्टी वन करोड़ के अंदर इन्वेस्टमेंट है और थर्टीन हंड्रेड सेवेंटी करोड़ के अदर एसेट्स हैं। तो इसकी बैलेंस शीट भी एकदम वेल एंड गुड है। कैश फ्लो की तरफ चलते हैं तो इसका प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, सिक्सटी सिक्स करोड़ की नेगेटिव इन्वेंट्री है, ट्वेंटी टू करोड़ का इसने वर्किंग कैपिटल चेंज था और फिफ्टीन करोड़ का इसने टैक्स पे किया है। उससे अलग इसने ट्वेंटी फाइव करोड़ के इसने एसेट्स परचेज किए हैं, ट्वेंटी वन करोड़ का इसको इंटरेस्ट मिला है और ट्वेंटी नाइन करोड़ का इसने इंटरेस्ट पे किया है। सिक्स करोड़ का इसने आप सभी को डिविडेंड दिया है और एट लास्ट सब कैलकुलेशंस के बाद इसका नेट कैश फ्लो पॉजिटिव है, जो कि काफी अच्छा साइन है इस कंपनी के लिए। शेयर होल्डिंग मैनेजमेंट पर चलते हैं तो प्रोमोटर्स के पास इसमें forty two point six six percent के स्टेक है और इन्होंने अपने स्टेक को काफी तेजी के साथ कट ऑफ किया है और एफ I I ने अपने स्टेक को काफी तेजी से इंक्रीज किया है। डी I I इसके अंदर से भी एग्जिट ले रहे हैं और रिमेनिंग थर्टी फाइव परसेंट का स्टेक आप सभी का है। तो ये फंडामेंटली ये भी काफी अच्छा स्टॉक है। बाकी चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट्स पर। तो पहले आपका एक डाउन ट्रेंड में था, फिर इसने ब्रेकआउट शो किया और एक अप ट्रेंड की शुरुआत की और फिलहाल के लिए इस स्टॉक का फर्स्ट सपोर्ट रहेगा टू सेवेंटी का और आपका नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा two thirty to two thirty five का और आप इन लेवल्स के साथ इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो।
आप सब भी कंपनी को मिस कर रहे हो ना, तो आज का लास्ट स्टॉक एक वेल नोन कंपनी है जिसका नाम है टाटा पावर कंपनी लिमिटेड। ये भी आपकी स्मार्ट मीटर की प्रोडक्शन में वर्क करती है और इसने अभी तक मुंबई में one lakh twenty five thousand smart meters को इंस्टॉल किया है और ये इस नंबर को सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक लेके जाएगी फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव में। और इसने अभी तक मुंबई, दिल्ली और उड़ीसा में मिला के फाइव लाख मीटर्स को इंस्टॉल किया है। और उससे लगे इनके एक और एडिशनल बेनिफिट है कि अगर कोई भी एबनॉर्मल इलेक्ट्रिसिटी यूजेज होगा तो ये आपको एक अलर्ट प्रोवाइड कर देगी। अब फिलहाल इसके फंडामेंटल्स पर चलते हैं तो इसकी मार्केट कैप है one lakh twenty five thousand crore की। सो ये आपकी एक लार्ज कैप कंपनी है। फिलहाल आपका थ्री नाइनटी रुपीज पर ट्रेड हो रहा है और ये ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई पर ही है। इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन का। सो ये भी एक स्लाइटली ओवरवैल्यूड स्टॉक है। इसकी R O E R O C है ट्वेल्व परसेंट की, जो कि इस कंपनी में गुड ग्रोथ को शो कर रहा है। इसके ऊपर fifty two thousand five hundred crore का डेट है और इसका डेट टू इक्विटी रेशियो है वन पॉइंट सेवन फोर का, जो कि काफी ज्यादा है, मगर अपने उस डेट को रिड्यूस कर रही है। बाकी इसका पेट्रोस्की स्कोर है एट का, जो कि इसके वेरी हाई फंडामेंटल्स को शो करता है। प्रोमोटर्स के पास इसमें forty six point nine percent का गुड स्टेक है और प्रीवियस ट्वेल्व मंथ में इसने फोर थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है और लास्ट फाइव इयर्स में इसका profit forty four point nine percent के गुड सी ए जी आर से ग्रो हुआ है। आइए इन सबको भी डिटेल में देखते हैं। तो ये क्वार्टरली काफी अच्छा रेवेन्यू बना रहा है और फिलहाल इसका क्वार्टरली रेवेन्यू आया था fifteen thousand seven hundred crore का और उसमें इसने twenty seven hundred seventy crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया था। इनका अपना ऑपरेटिंग मार्जिन था एटीन परसेंट का, जो कि काफी अच्छा मार्जिन है पावर कंपनीज के लिए। और नाइन फाइव को इसका क्वार्टरली रिजल्ट्स भी आने वाला है। बेटर फिगर के लिए yearly profit and loss statement पर चलते हैं। तो फिलहाल ये अपना all time high fifty five thousand crore का ईयरली रेवेन्यू जनरेट कर रही है, मगर इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी इंक्रीज हो रही है और फिलहाल इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया था सेवेंटी सेवन हंड्रेड करोड़ का। इसके पास अदर इनकम का भी काफी अच्छा सपोर्ट है। लास्ट ईयर में इसने fifty five hundred forty crore के अदर इनकम आई थी और उसमें forty three hundred seventy crore thirty four hundred thirty crore रुपए डेप्रिसिएशन में चले गए और थर्टी परसेंट का टैक्स हटाने के बाद इसका नेट प्रॉफिट आता है थर्टी एट हंड्रेड करोड़ का, जो कि अगेन आपका कॉन्स्टेंटली ग्रो कर रहा है। बैलेंस शीट पर चलते हैं तो थ्री ट्वेंटी करोड़ की इक्विटी कैपिटल है, twenty nine thousand eight hundred crore की इंक्रीजिंग रिजर्व है, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स को इंक्रीज कर रही है और शॉर्ट टर्म बोरिंग्स को रिड्यूस कर रही है। एसेट्स देखें तो अपने फिक्स एसेट्स को ये भी इंक्रीज कर रही है। सेवेंटी टू हंड्रेड करोड़ का वेरी हाई कैपेक्स चल रहा है, sixteen thousand two hundred fifty eight crore की इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है। सो बैलेंस शीट तो इनकी भी काफी स्मार्टली मैनेज है। कैश फ्लो देखते हैं तो आप देख सकते हो कि इसका प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, रिसीवेबल्स नेगेटिव है, थ्री हंड्रेड टेन करोड़ की पॉजिटिव इन्वेंट्री है, नाइन हंड्रेड एटी सिक्स करोड़ का वर्किंग कैपिटल चेंज था, एट सेवेंटी करोड़ का इसने टैक्स पे किया है, सेवेंटी सिक्स हंड्रेड फिफ्टी करोड़ के एसेट्स खरीदे हैं और thirty one eighty crore other investing item में डाले हैं, फोर्टी वन हंड्रेड करोड़ का इसने इंटरेस्ट पे किया है, सेवन नाइनटी करोड़ का इसने आपको डिविडेंड दिया है और एट the end सब कुछ मिला के इसका भी नेट कैश फ्लो पॉजिटिव है। शेयर होल्डिंग मैनेजमेंट पर आते हैं तो forty six point eighty six percent का स्टेक खुद प्रोमोटर्स के पास है। एफ I I और डी I I दोनों अपने स्टेक को इंक्रीज कर रहे हैं और remaining twenty six point eighty seven percent का स्टेक आप सभी का है। सो फंडामेंटली ये भी आपके क्वालिटी स्टॉक है। इसके टेक्निकल्स देखते हैं तो फिलहाल आपका एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के अंदर है और फिलहाल के लिए इसका फर्स्ट सपोर्ट रहेगा थ्री सिक्सटी का और इसका नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा थ्री फिफ्टीन का। एंड इन लेवल्स के साथ आप भी इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो या फिर आप मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर आके कनेक्ट हो सकते हो। वहां पे मैं आपको इन सभी स्टॉक्स की एक रेगुलर अपडेट देता रहूंगा।
उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। Now I hope कि आप सभी को एनालिसिस पसंद आई होगी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, अगर आपको इस पूरी वीडियो में कोई भी डाउट या फिर क्वेरी है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन के अंदर आके पूछ सकते हो। एंड और भी ऐसी क्वालिटी एनालिसिस के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है। अब हम भी जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then be healthy, be wealthy.